नमस्कार दोस्तों, आज जो मैं आपको कहानी सुनाने जा रही हूँ, उसका शीर्षक है मुबारक बीमारी। मुंशी प्रेमचंद हमेशा से ही सामाजिक मुद्दों को अपनी कलम से धार देते हुए आए हैं। एक ऐसा ही मुद्दा उन्होंने अपनी कहानी मुबारक बीमारी में चुना है। मुबारक बीमारी दो पीढ़ियों की सोच के बीच अंतर को ज़ाहिर करती है। कहानी सुनाने से पहले निवेदन है कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिए, जिससे आने वाली और जो मेरे द्वारा अपलोडेड वीडियो हैं वो आप तक तुरंत पहुंच सकें। और कहानी अच्छी लगे तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर भी ज़रूर करें। तो प्रस्तुत है कहानी मुबारक बीमारी। रात के नौ बज गए थे। एक युवती अंगीठी के सामने बैठी हुई आग फूंकती थी और उसके गाल आग के कुंदनी रंग में दहक रहे थे। उसकी बड़ी बड़ी आँखें दरवाजे की तरफ़ लगी हुई थीं। कभी चौंक कर आँगन की तरफ़ ताकती, कभी कमरे की तरफ़। फिर आने वालों को इस देरी से त्योरियों पर बल चढ़ जाते और आँखों में हल्का सा गुस्सा नज़र आता। कमल पानी के में झकोले खाने लगता। इसी बीच आने वालों की आहट मिली। कहर बाहर पड़ा खर्राटे ले रहा था। बूढ़े लाला हरनाम दास ने आते ही उसे एक ठोकर लगाकर कहा, कमबख्त, अभी शाम हुई और अभी से लंबी तान ले दी। नौजवान लाला हरिदास घर में दाखिल हुए। चेहरा बुझा हुआ, चिंतित। देवकी ने आकर उनका हाथ पकड़ लिया और गुस्से व प्यार की मिली हुई आवाज़ में बोली, आज इतनी देर क्यों हुई? दोनों नए खिले फूल थे। एक पर ओस की ताजगी थी, दूसरा धूप से मुरझाया हुआ। हरिदास हाँ आज देर हो गई, तुम यहाँ क्यों बैठी रही? देवकी, क्या करती, आग बुझी जाती थी, खाना न ठंडा हो जाता। हरिदास, तुम जरा से काम के लिए इतनी आग के सामने ना बैठा करो, बाज आया गर्म खाने से। देवकी अच्छा कपड़े तो उतारो, आज इतनी देर क्यों की? हरिदास, क्या बताऊँ, पिताजी ने ऐसा नाक में दम कर दिया है कि कुछ कहते नहीं बनता। इस रोज़ रोज़ की झंझट से तो यही अच्छा कि मैं कहीं और नौकरी कर लूँ। लाला हरनाम दास एक आटे की चक्की में मालिक थे। उनकी जवानी के दिनों में आसपास दूसरी चक्की ना थी। उन्होंने खूब धन कमाया, मगर अब वह हालत न थी। चक्कियाँ कीड़े मकोड़ों की तरह पैदा हो गई थी, नई मशीनों और ईजादों के साथ। उसके काम करने वाले भी जोशीले नौजवान थे, मुस्तैदी से काम करते थे, इसलिए हरनाम दास का कारखाना रोज़ गिरता जाता था। बूढ़े आदमियों को नई चीज़ों से चिढ़ हो जाती है, वह लाला हरनाम दास को भी थी। वह अपनी पुरानी मशीन ही को चलाते थे। किस किसी भी किस्म की तरक्की या सुधार को वे पाप समझते थे, मगर अपनी इस मंदी पर कोढ़ा करते थे। हरिदास ने उनकी मर्ज़ी के खिलाफ कॉलेजिएट शिक्षा प्राप्त की थी और उसका इरादा था कि अपने पिता के कारखाने को नए उसूलों पर चलाकर आगे बढ़ाए।
लेकिन जब वह उनसे किसी परिवर्तन या सुधार का ज़िक्र करता तो लाला साहब जामे से बाहर हो जाते और बड़े गर्व से कहते, कॉलेज में पढ़ने से तजुर्बा नहीं आता, तुम अभी बच्चे हो, इस काम में मेरे बाल सफ़ेद हो गए हैं, तुम मुझे सलाह मत दो, जिस तरह मैं कहता हूँ काम किए जाओ। कई बार ऐसे मौके आ चुके थे कि बहुत ही छोटे मसलों में अपने पिता की मर्ज़ी के खिलाफ काम करने के जुर्म में हरिदास को सख्त फटकारें पड़ी थीं। इसी वजह से अब वह इस काम में कुछ उदासीन हो गया था और किसी दूसरे कारखाने में किस्मत आजमाना चाहता था, जहाँ उसे अपने विचारों को अमली सूरत देने की ज़्यादा सहूलतें हासिल हों। देवकी ने सहानुभूतिपूर्वक कहा, तुम इस फ़िक्र में जान क्यों खपाते हो? जैसे वह कहें वैसे ही करो। भला दूसरी जगह नौकरी कर लोगे तो वह क्या कहेंगे? और चाहे वे गुस्से के मारे कुछ भी बोले, लेकिन दुनिया तो तुम्ही को बुरा कहेगी। देवकी नई शिक्षा के आभूषण से वंचित थी। उसने स्वार्थ का पाठ न पढ़ा था, मगर उसका पति अपने अल्मा मेटर का एक प्रतिष्ठित सदस्य था। उसे अपनी योग्यता पर पूरा भरोसा था, उस पर नाम कमाने का जोश, इसलिए वह बूढ़े पिता के पुराने ढर्रों को देखकर धीरज खो बैठता था। अगर अपनी योग्यताओं के लाभप्रद उपयोग की कोशिश के लिए दुनिया उसे बुरा कहे तो उसे उसकी परवाह नहीं। झुंझलाकर बोला, कुछ मैं अमृत का दरिया तो पीकर आया नहीं हूँ कि सारी उम्र उनके मरने का इंतज़ार करूँ। मूर्खों की अनुचित टीका टिप्पणियों के डर से क्या अपनी उम्र बर्बाद कर दूँ? मैं अपने कुछ हम उम्रों को जानता हूँ जो हरगिज मेरी सी योग्यता नहीं रखते, लेकिन वह मोटर पर हवा खाने निकलते हैं, बंगलों में रहते हैं और शान से ज़िंदगी बसर करते हैं। तो मैं क्यों हाथ पर हाथ रखे ज़िंदगी का अमर समझे बैठा रहूँ? संतोष और निष्प्रता का युग बीत गया, यह संघर्ष का युग है। मैं जानता हूँ कि पिता का आदर करना मेरा धर्म है, मगर सिद्धांतों के मामले में उनसे क्या मैं किसी से नहीं दब सकता। इसी बीच कहार ने आकर कहा, लाला जी थाली मांगते हैं। लाला हरनाम दास हिंदू रस्म रिवाज के बड़े पाबंद थे, मगर बुढ़ापे के कारण चौक के चक्कर से मुक्ति पा चुके थे। पहले कुछ दिनों तक जाड़ों में रात को पूरियाँ ना हजम होती थीं, इसलिए चपातियाँ ही अपनी बैठक में मंगा लिया करते थे। मजबूरी ने वह कराया था जो हुज्जत और दलील के काबू से बाहर था। हरिदास के लिए भी देवकी ने खाना निकाला। पहले तो वह हजरत बहुत दुखी नजर आते थे, लेकिन बघार की खुशबू ने खाने के लिए चाव पैदा कर दिया था। अक्सर हम अपनी आँख और नाक से हाजमे का काम लिया करते हैं। लाला हरनाम दास रात को भले चंगे सोए, लेकिन अपने बेटे की गुस्ताखियाँ और कुछ अपने कारोबार की सुस्ती और मंदी उनकी आत्मा के लिए भयानक कष्ट का कारण हो गई। और चाहे इसी उद्विग्नता का असर हो, चाहे बुढ़ापे का, सुबह होने से पहले उन पर लकवे का हमला हो गया। जबान बंद हो गई, चेहरा ऐंठ ऐंठ गया। हरदास डॉक्टर के पास दौड़ा।
डॉक्टर आए, मरीज़ को देखा और बोले, डरने की कोई बात नहीं, सेहत होगी मगर तीन महीने से कम न लगेंगे। चिंताओं के कारण यह हमला हुआ है, इसलिए कोशिश करनी चाहिए कि वह आराम से सोएँ, परेशान ना हो और ज़बान खुल जाने पर भी जहाँ तक मुमकिन हो बोलने से बचें। बेचारी देवकी बैठी रो रही थी। हरिदास ने आकर उसको सांत्वना दी और फिर डॉक्टर के यहाँ से लाकर दवा लाकर दे दी। थोड़ी देर में मरीज़ को होश आया। इधर उधर कुछ खोजती हुई सी निगाहों से देखा जैसे कुछ कहना चाहते हैं और फिर इशारे से लिखने के लिए कागज़ मंगाया। हरिदास ने कागज़ और पेंसिल रख दी तो बूढ़े लाला साहब ने हाथों को खूब संभाल कर लिख इंतज़ाम दीनानाथों के हाथ में रहे। ये शब्द हरिदास के हृदय में तीर की तरह लगे। अफसोस, अब भी मुझ पर भरोसा नहीं, यानी कि दीनानाथ मेरा मालिक होगा और मैं उसका गुलाम बनकर रहूँगा, यह नहीं होने का। कागज़ के लिए लेकर देवकी के पास आए और बोले, लाला जी ने दीनानाथ को मैनेजर बनाया है, उन्हें मुझ पर इतना एतबार भी नहीं, लेकिन मैं इस मौके को हाथ से न जाने दूँगा। उनकी बीमारी का अफसोस तो ज़रूर है, मगर शायद परमात्मा ने मुझे अपनी योग्यता दिखलाने का यह अवसर दिया है और इससे मैं ज़रूर फ़ायदा उठाऊँगा। कारखाने के कर्मचारियों ने इस दुर्घटना की खबर सुनी तो बहुत घबराए। उनमें कई निकम्मे आदमी भी भरे हुए थे जो सिर्फ़ खुशामद और चिकनी चुपड़ी वाली बातों से रोटी खाते थे। मिस्त्री ने कई दूसरे कारखानों में मरम्मत का काम उठा लिया था। रोज़ किसी न किसी बहाने खिसक जाता था। हरिदास ने कारखाने में पहुँचते ही साफ़ साफ़ शब्दों में कह दिया कि तुम लोगों को मेरे वक्त में जी लगाकर काम करना होगा। मैं इस महीने में काम देखकर सबकी तरक्की करूँगा, मगर अब टाल मटोल का गुजर नहीं। जिन्हें मंजूर हो वो करे और ना हो तो अपना बोरिया बिस्तर संभालें। फिर दीनानाथ को बुलाकर कहा, भाई साहब, मुझे खूब मालूम है कि आप होशियार और सूझबूझ रखने वाले आदमी हैं। आपने अब तक यहाँ का जो रंग देखा वही अख्तियार किया, लेकिन मुझे आपके तजुर्बे और मेहनत की ज़रूरत है। पुराने हिसाबों की जांच पड़ताल कीजिए, बाहर से काम मेरा जिम्मा है, लेकिन यहाँ का इंतज़ाम आपके सुपुर्द है। जो कुछ नफ़ा होगा उसमें आपका भी हिस्सा होगा। मैं चाहता हूँ कि दादा की अनुपस्थिति में कुछ अच्छा काम करके दिखाऊँ। इस मुस्तैदी और चुस्ती का असर बहुत जल्द कारखाने में नज़र आने लगा। हरिदास ने खूब इश्तहार बंटवाए, उसका असर हुआ कि काम आने लगा। थोड़े अनुभवी आदमी रख लिए। फिर क्या था, सारे शहर में इस कारखाने की धूम मच गई। हरिदास ग्राहकों से इतनी अच्छी तरह पेश आता कि जो एक बार मामला उससे करता वह हमेशा के लिए उसका खरीदार बन जाता। कर्मचारियों के लिए उसका सिद्धांत था, काम सख्त और मजदूरी ठीक।
उसके ऊँचे व्यक्तित्व का भी स्पष्ट प्रभाव दिखाई पड़ा। करीब करीब सभी कारखानों का रंग फीका पड़ गया। उसने बहुत ही कम नफ़े पर ठेले ले लिए। लाला हरनाम दास धीरे धीरे ठीक होने लगे। एक महीने के बाद वह रुककर कुछ बोलने लगे। डॉक्टर की सख्त ताकीद थी कि उन्हें पूरी शांति की स्थिति में रखा जाए, मगर जब उनकी जबान खुली, उन्हें एक दम को भी चैन न था। देवकी से कहा करते, सारा कारोबार मिट्टी में मिल जाता है। यह लड़का मालूम नहीं क्या कर रहा है। सारा काम अपने हाथ में ले रखा है। मैंने ताकीद कर दी थी कि दीनानाथ को मैनेजर बनाना, लेकिन उसने ज़रा भी परवाह ना की। मेरी सारी उम्र की कमाई बर्बाद हुई जाती है। देवकी उनको सांत्वना देती थी कि आप इन बातों की आशंका ना करें। कारोबार बहुत खूबी से चल रहा है और खूब नफ़ा हो रहा है। पर वह भी इस मामले में तूल देते हुए डरती थी, कहीं लकवे का फिर से हमला ना हो जाए। हूँ हाँ कहकर टालना चाहती थी। हरदास जो ही घर में आता, लालाजी उन सवालों की बौछार कर देते। जब वह टालकर कोई दूसरा ज़िक्र छोड़ देता तो बिगड़ जाते और कही, कहते, जालिम तू जीते जी मेरे गले पर छुरी फेंक रहा है, मेरी पूंजी उड़ा रहा है। हरदास फटकार का कोई जवाब न देता, क्योंकि बात से बात बढ़ती है। उसकी चुप्पी से लाला साहब को यकीन हो जाता कि कारखाना तबाह हो गया। एक रोज़ देवकी ने हरिदास से कहा, अभी कितने दिन और इन बातों को लाला जी से छुपाओगे? हरिदास ने जवाब दिया, मैं तो चाहता हूँ कि नई मशीन का रुपया अदा हो जाए, उन्हें ले जाकर सब कुछ दिखा दूँगा। तब तक डॉक्टर साहब की हिदायत के अनुसार तीन महीने पूरे भी हो जाएँगे। देवकी, लेकिन इस तरह छिपाने से क्या फ़ायदा जब वे आठों पहर इसी की रट लगाए रहते हैं? इससे तो चिंता और बढ़ती है, कम नहीं होती। इससे अच्छा है कि उनसे सब कुछ कह दिया जाए। मेरे कहने से उन्हें यकीन आ चुका। हाँ दीनानाथ कहे तो शायद हो, हरिदास ने कहा। देवकी बोली अच्छा तो कल दीनानाथ को यहाँ भेज दो, लाला जी उसे देखते ही खुद बुला लेंगे। तुम्हें इस रोज रोज की डांट फटकार से तो छुट्टी मिल जाएगी। हरिदास, अब मुझे इन फटकारों का ज़रा भी दुख नहीं होता। मेरी मेहनत और योग्यता का नतीजा आँखों के सामने मौजूद है। जब मैंने कारखाना आने हाथ में लिया था, आमदनी और खर्च का मीज़ान मुश्किल से बैठता था। आज पाँच सौ का नफ़ा है, तीसरा महीना ख़त्म होने वाला है और मैं मशीन की आधी कीमत अदा कर चुका। सारी ज़िंदगी में वो जो कुछ ना कर सके, वह मैंने तीन महीने में करके दिखा दिया। इसी तजुर्बे और कार्रवाई पर आपको इतना घमंड था, जितना काम वह एक महीने में करते थे, उतना मैं रोज़ कर डालता हूँ। देवकी ने भर्त्सनापूर्वक नेत्रों से देखकर कहा, अपने मुँह मियाँ मिट्ठू बनना कोई तुमसे सीख ले। जिस तरह माँ अपने बेटे को हमेशा दुबला ही समझती है, उसी तरह बाप बेटे को हमेशा नादान समझता है। यह उनकी ममता है, बुरा मानने की बात नहीं है।
हरिदास ने लज्जित होकर सर झुका लिया। दूसरे रोज दीनानाथ उनको देखने के बहाने लाला हरनाम दास की सेवा में उपस्थित हुआ। लाला जी ने उसे देखते ही तकिए के सहारे से उठ बैठे और पागलों की तरह बेचैन होकर पूछा, क्यों, कारोबार सब तबाह हो गया या अभी भी कुछ कसर बाकी है? तुम लोगों ने मुझे मुर्दा समझ लिया है, कभी बात तक नहीं पूछी। कम से कम मुझे ऐसी उम्मीद ना थी। बहू ने मेरी तीमारदारी ना की होती तो मैं मर ही गया होता। दीनानाथ, आपका कुशल मंगल रोज बाबू साहब से पूछ लिया जा करता था। आपने मेरे साथ जो नेकियाँ की उन्हें मैं भूल नहीं सकता। मेरे एक एक रुआ आपका एहसानमंद है, मगर इस बीच काम ही कुछ ऐसा था कि हाजिर होने की मोहलत ना मिली। हरनाम दास, खैर कारखाने का क्या हाल है? दिवाला होने में कसर बाकी है? दीनानाथ ने ताज्जुब के साथ कहा, यह आपसे किसने कह दिया कि दिवाला होने वाला है? इस अरसे में कारोबार में जो तरक्की हुई है वह आप खुद अपनी आँखों से देख लेंगे। हरनाम दास व्यंग्यपूर्वक बोले, शायद तुम्हारे बाबू साहब ने तुम्हारी मनचाही तरक्की कर दी। अच्छा, आप स्वामी भक्ति छोड़ो और साफ बतलाओ। मैंने ताकीद कर दी थी कि कारखाने का इंतज़ाम तुम्हारे हाथ में रहेगा, मगर शायद हरदास ने सब कुछ अपने हाथ में ले रखा। दीनानाथ, जी हाँ, मगर मुझे इसका ज़रा भी दुख नहीं। वही रईस काम के लिए ठीक भी थे। जो कुछ उन्होंने कर दिखाया वह मुझसे हरगिज न हो सकता। हरनाम दास, मुझे यह सुन सुनकर हैरत होती है, बतलाओ क्या तरक्की हुई? दीनानाथ, तफसील तो बहुत ज़्यादा होगी, मगर थोड़े में ही समझ लीजिए कि पहले हम लोग जितना काम एक महीने में करते थे अब रोज़ होता है। नई मशीन आ गई थी, उसकी आधी कीमत अदा हो चुकी है, वह अक्सर रात को भी चलती है। उन्होंने हमको 500 बोरे माहवार का बयाना दिया है। इसी तरह और फुटकर काम कई गुना बढ़ गया है। आमदनी के साथ खर्च भी बढ़े हैं, कई आदमी नए रखे गए हैं, मुलाजिमों को मजदूरी के साथ कमीशन भी मिलता है, मगर खालिस नफ़ा के मुकाबले में चौगुने के करीब है। हरनाम दास ने बड़े ध्यान से यह बात सुनी। वह गौर से दीनानाथ के चेहरे की तरफ देख रहे थे, शायद उसके दिन में बैठकर सच्चाई की तह में पहुँचना चाहते थे। संदेहपूर्ण स्वर में बोले, दीनानाथ, तुम कभी मुझसे झूठ नहीं बोलते थे, लेकिन तो भी मुझे इन बातों का यकीन नहीं आता और जब तक अपनी आँखों से न देख लूँगा यकीन न आएगा। दीनानाथ कुछ निराश होकर विदा हो गया। दीनानाथ के चले जाने के बाद लाला हरनाम दास कुछ देर तक गहरे विचार में डूबे रहे और फिर यकायक कहार से बग्घी मंगवाई। लाठी के सहारे बग्घी में आ बैठे। उसे अपने चक्की घर चलने का हुक्म दिया। दोपहर का वक्त था। कारखानों के मजदूर खाना खाने के लिए गोल के गोल भागे जाते थे, मगर हरिदास के कारखाने में काम जारी था।
बग्घी होते में दाखिल हुई। दोनों तरफ़ फूलों की कतारें नज़र आईं। माली क्यारियों में पानी दे रहा था। ठेले और गाड़ियों के मारे बग्घी को निकलने की जगह न मिलती थी। जिधर निगाह जाती, सफ़ाई और हरियाली नज़र आती थी। हरिदास अपने मुहर्रिर को कुछ खतों का मसौदा लिख रहा था। बूढ़े लाला जी को लाठी टेकते हुए कारखाने में जब दाखिल हुए तो हरिदास फ़ौरन उठ खड़ा हुआ। उन्हें हाथों से सहारा देते हुए बोला, आपने कहला क्यों नहीं भेजा? मैं आना चाहता हूँ, पालकी मंगवा देता। आपको बहुत तकलीफ़ हुई। यह कहकर उसने एक आराम कुर्सी बैठने के लिए खिसका दी। कारखाने के कर्मचारी दौड़े, उनके चारों तरफ़ बहुत अदब के साथ खड़े हो गए। हरनामदास कुर्सी पर बैठ गए। बोरों को छत से चूमने वाले ढेर पर नज़र दौड़ाकर बोले, मालूम होता है दीनानाथ सच कहता था, मुझे यहाँ कई नई सूरतें नज़र आती हैं। भला कितना काम रोज़ होता है? भला कितना काम रोज़ होता है? हरिदास, आजकल काम ज़्यादा आ गया था, इसलिए कोई 500 मन रोज़ाना तैयार हो जाता था, लेकिन औसत ढाई सौ मन का रहेगा। मुझे नई मशीन की कीमत अदा करनी थी, इसलिए अक्सर रात को भी काम होता है। हरनाम दास, कुछ कर्ज लेना पड़ा? हरिदास, एक कौड़ी भी नहीं, सिर्फ़ मशीन की आधी कीमत बाकी है। हरनाम दास के चेहरे पर इत्मीनान का रंग नज़र आया। संदेह ने वह विश्वास को जगह दी। प्यार भरी आँखों से लड़के की तरफ़ देखा और करुण स्वर में बोले, बेटा, मैंने तुम्हारे ऊपर बड़ा जुल्म किया, मुझे माफ़ करो। मुझे आदमियों की पहचान पर बड़ा घमंड था, लेकिन मुझे बहुत धोखा हुआ। मुझे अब से बहुत पहले इस काम से हाथ खींच लेना चाहिए था। मैंने तुम्हें बहुत नुकसान पहुंचाया। यह बीमारी बड़ी मुबारक है, जिसने तुम्हारी परख का मौका दिया और तुम्हें लियाकत दिखाने का। काश यह हमला पाँच साल पहले ही हुआ होता। ईश्वर तुम्हें खुश रखे और हमेशा उन्नति दे। यही तुम्हारे बूढ़े बाप का आशीर्वाद है।